Hello students, welcome to Magnet Brains. कैसे हैं आप सभी लोग? I hope आप सब बढ़िया होंगे। आज की वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बता देती हूँ, Magnet Brains आपको प्रोवाइड कराता है free of cost quality education from class K to class twelfth. जी हाँ, सही सुना आपने, किंडरगार्टन से लेकर क्लास ट्वेल्थ तक की कराई जाती है आपको कंप्लीट एजुकेशन, वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड। तो करना क्या है, आपको यूट्यूब चैनल पर जाना है एंड कर देना है Magnet Brains को सब्सक्राइब, जहां पर आपको CBSE बोर्ड से लेकर अदर स्टेट बोर्ड जैसे कि UP board, MP board, Bihar board जैसे कोर्सेज भी अवेलेबल हैं। यहाँ तक कि आपको प्रैक्टिस क्वेश्चंस भी यहाँ पर सॉल्व कराए जाते हैं। E बुक्स एंड E-Notes की जो लिंक है आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। तो करते हैं आज की वीडियो स्टार्ट। मेरा नाम है हशमित कौर एंड मैं हूँ आपकी maths फैकल्टी। तो आज हम क्या पढ़ने वाले हैं? आज हम पढ़ेंगे Chapter 9, जिसका नाम क्या है, perimeter and area. उसका कौन सा topic? Area of a parallelogram. Area of a parallelogram क्या होता है एंड हम Parallelogram का एरिया कैसे निकालते हैं, ये हम इस टॉपिक में पढ़ने वाले हैं। ठीक है, इससे प्रीवियस वीडियो में हम Chapter 9 perimeter and area start कर चुके थे, जिसमें मैंने बहुत ही डिटेल में आपको बताया था perimeter and area होता क्या है, उसकी डेफिनेशन भी देखी थी। एंड इनफैक्ट मैंने आपको perimeter and area of a rectangle क्या होता है, perimeter and area of a square क्या होता है, ये भी बताया था। ठीक है, तो अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो सबसे पहले जाके आपको वो वीडियो देखनी है, उस वीडियो को लाइक कमेंट एंड शेयर करना है एंड then फिर आ जाना है area of a parallelogram पे। ठीक है, तो सबसे पहले अगर हम बात करें area of a parallelogram, तो क्या देके रखा हुआ है, the length of the rectangle formed is equal to the base of the parallelogram. क्या बोला गया है? सबसे पहले तो ये फिगर देख लीजिए आप। इस फिगर के बारे में बोला जा रहा है जो Parallelogram की जो सॉरी जो रेक्टेंगल की लेंथ है, पहले तो सबसे पहले आपको दिख रहा होगा ये क्या है, रेक्टेंगल। फिर अगर आप ये वाला फिगर देखोगे आपको दिख रहा होगा कि क्या बना हुआ है, Parallelogram बना हुआ है। ठीक है, ये तो पता है ना Parallelogram और रेक्टेंगल क्या होता है, दोनों में डिफरेंस भी पता होगा। तो आपको ये दिख रहा होगा रेक्टेंगल एंड ये क्या दिख रहा है, Parallelogram दिख रहा है। ठीक है, इतना आया समझ में। तो बोला क्या जा रहा है, the length of the rectangle formed is equal to the base of the parallelogram. बोला जा रहा है कि ये जो लेंथ है किसकी, रेक्टेंगल की, ये किसके बराबर है, ये जो बेस बन रहा है Parallelogram का उसके बराबर है। क्या बोला जा रहा है हमसे कि ये जो लेंथ है रेक्टेंगल की, ये इस Parallelogram के बेस के बराबर है। ठीक है, आया समझ में। फिर सेकंड बोला जा रहा है and the breadth of the rectangle is equal to the height of the parallelogram. और साथ ही में हमसे बोला जा रहा है ये जो ब्रेथ है रेक्टेंगल की वो किसके इक्वल दिख रही है, वो इक्वल दिख रही है Parallelogram के हाइट की।
ठीक है, ये Parallelogram है, Parallelogram में एक हाइट ड्रॉ हो रखी है, उसके इक्वल हमें क्या दिख रही है, उसके इक्वल हमें दिख रही है कि रेक्टेंगल की ब्रेथ देख के हमें रखी हुई है। ठीक है, जैसे कि अगर हम डायग्राम को सेपरेट कर देते हैं तो आपको क्या दिखेगा, ऐसे कुछ Parallelogram बना हुआ है, ऐसे कुछ Parallelogram बना हुआ है और साथ ही में ऐसे हाइट बनी हुई है। ठीक है, और रेक्टेंगल भी हमें दिख रहा है कुछ ऐसे। ठीक है, इतना आया समझ में। तो हमसे बोला जा रहा है अगर हम अलग करके देखें फिगर को तो ये जो हमें दिख रहा है क्या, ये जो हमें दिख रहा है कि लेंथ दे के रखी हुई है किसकी, रेक्टेंगल की, वो Parallelogram के बेस के बराबर है, इतना बोला जा रहा है। नेक्स्ट बोला जा रहा है ये जो ब्रेथ दिख रही है हमें रेक्टेंगल की, ये Parallelogram के हाइट के बराबर की है। ठीक है, ये समझ में आया। आगे क्या बोल रहे हैं, आगे हमसे बोल रहे हैं area of a parallelogram. तो area of a parallelogram क्या हो जाएगा, एरिया ऑफ रेक्टेंगल के इक्वल हो जाएगा, क्योंकि अगर ये दोनों चीजें और ये दोनों चीजें सेम है, अगर मतलब लेंथ और ब्रेथ और इसके बेस और हाइट सेम है, तो इसका मतलब यही हुआ ना, इसका एरिया और इसका एरिया इक्वल आएगा। क्या हुआ इसका मतलब, इसका मतलब है इसका जो एरिया है और इसका जो एरिया है वो इक्वल ही होगा। ठीक है, तो इसलिए क्या देके रखा है, area of a parallelogram is equal to area of a rectangle. ठीक है, ये इतना समझ में आया। फिर हमें पता है कि रेक्टेंगल का फॉर्मूला होता है लेंथ मल्टीप्लाई बाय ब्रेथ। ठीक है, तो यहाँ पर भी लेंथ मल्टीप्लाई बाय ब्रेथ दे के रखा हुआ है। ठीक है, इतना आया समझ में। फिर क्या बोल रहे हैं हमसे, but the length L and breadth B of the rectangle are exactly the base and the height, ठीक है, रिस्पेक्टिवली ऑफ द Parallelogram. हमसे बोला जा रहा है जो लेंथ है किसकी, रेक्टेंगल की, वो किसके बराबर है, बेस, Parallelogram के बेस के बराबर की, एंड जो ब्रेथ देके रखी हुई है रेक्टेंगल की वो Parallelogram के हाइट के बराबर की है। ठीक है, तो यहाँ पर अगर आप देखो लेंथ मल्टीप्लाई बाय ब्रेथ दे के रखा है, तो हम इसे ऐसे लिख सकते हैं, हम इसे ऐसे लिख सकते हैं, लेंथ की जगह बेस लिख देंगे और ब्रेथ की जगह हाइट लिख देंगे, क्योंकि लेंथ बेस के बराबर है एंड ब्रेथ हाइट के बराबर है। ठीक है, इतना समझ में आया। तो thus the area of a parallelogram is equals to base multiply by height. तो ऐसे कैसे बन जाएगा formula, area of a parallelogram का फॉर्मूला बन जाएगा बेस मल्टीप्लाई बाय हाइट, क्योंकि एरिया ऑफ Parallelogram हमने माना था एरिया ऑफ रेक्टेंगल के इक्वल है, एंड रेक्टेंगल का फॉर्मूला होता है length multiply by breadth, and जो रेक्टेंगल की लेंथ है वो Parallelogram के बेस के बराबर की है एंड जो रेक्टेंगल की ब्रेथ है वो Parallelogram के हाइट के बराबर की है, ठीक है। तो हमने क्या किया, इनकी जगह ये वैल्यूज पुट कर दी, मतलब ये नाम डाल दिए क्योंकि दोनों क्या है, इक्वल है, दोनों ही सेम है। तो क्या आ गया फॉर्मूला हमारे पास, बेस मल्टीप्लाई बाय हाइट। इसका मतलब क्या है, area of a Parallelogram क्या आ रहा है, बेस मल्टीप्लाई बाय हाइट आ रहा है, ठीक है। तो ये क्या बन जाएगा, area of a Parallelogram का फॉर्मूला बन जाएगा, ठीक है। इतना आया समझ में आया है तो आप इसे कर लीजिए नोट डाउन। कर लिया आपने नोट डाउन। अब नेक्स्ट हमें क्या दे के रखा है, नेक्स्ट हमें क्वेश्चन दे के रखा हुआ है, consider the following parallelograms with side 7 centimetre and 5 centimetre. मतलब हमें ये क्या दिख रहे हैं, ये हमें दिख रहे हैं पैरेललोग्राम्स और जिसमें साइड्स क्या देके रखी है, 7 सेंटीमीटर एंड 5 सेंटीमीटर। सभी Parallelogram की साइड्स हमें दिख रही हैं 7 सेंटीमीटर एंड 5 सेंटीमीटर देके रखी हुई हैं, ठीक है। इतना आया समझ में। तो हमसे बोला जा रहा है कि हमें क्या करना है, सबसे पहले तो इसे कंसिडर करना है, इसे एनालाइज करना है एंड उसके बाद बोला जा रहा है also find the perimeter and area of each of these parallelograms. हमें क्या करना है, इन पैरेललोग्राम्स के एरिया भी निकालना है एंड perimeter भी निकालना है, ठीक है। इतना आया समझ में। तो सबसे पहला Parallelogram अगर हम देखें, अगर हम इसका निकालें perimeter, क्या निकाल रहे हैं सबसे पहले हम perimeter निकाल रहे हैं। हमें पता है perimeter कैसे निकलता है किसी भी पॉलीगॉन का, किसी भी फिगर का, जब हम क्या कर देते हैं, सभी साइड्स को प्लस कर देते हैं, ठीक है। समझ में आया। तो साइड यहाँ पे कितनी है, 7 सेंटीमीटर। तो सबसे पहले इसके अपोजिट साइड भी क्या हो जाएगी, 7 सेंटीमीटर, क्योंकि ये क्या है, Parallelogram है और हमें पता है Parallelogram के अपोजिट साइड्स पैरेलल भी रहते हैं एंड इक्वल भी रहते हैं। ये 5 सेंटीमीटर है तो ये भी क्या हो जाएगी, 5 सेंटीमीटर। तो मतलब perimeter कैसे निकल जाएगा, 7 centimetre plus 5 centimetre plus 7 centimetre plus 5 centimetre. तो आंसर क्या आएगा, आंसर हमारा आ जाएगा 7 प्लस 7 कितना होता है, 14, 14 प्लस 5 कितना हो जाएगा, 19, एंड 19 प्लस 5 कितना हो जाएगा, 24। तो मतलब 24 सेंटीमीटर यहाँ पे आंसर आ जाएगा, ठीक है। इतना आया समझ में। अब हमें क्या करना है, इसी Parallelogram का निकाल लेना है हमें एरिया, ठीक है। तो एरिया क्या आएगा, area of area of parallelogram कितना हो जाएगा, फॉर्मूला क्या बताया था अभी मैंने, बेस मल्टीप्लाई बाय हाइट, यही रहता है फॉर्मूला। तो अभी हमें क्या दिख रहा है, अभी हमें दिख रहा है बेस क्या देके रखी हुई है 7 सेंटीमीटर एंड हाइट क्या देके रखी है 2.5 सेंटीमीटर, ठीक है। तो यहाँ पर हम लिख देंगे 7 सेंटीमीटर Seven centimetre multiply by two point five centimetre. तो आंसर क्या आएगा, जब हम 2.5 में 7 को मल्टीप्लाई कर देंगे, सेवन फाइव ज़ा सेवन फाइव ज़ा थर्टी फाइव, थ्री कैरी यहाँ पे, सेवन टू ज़ा फोर्टीन, फोर्टीन प्लस थ्री फिफ्टीन हो जाएगा, ठीक है। यहाँ फिर यहाँ पे हमें पता है एक डिजिट के पहले पॉइंट है, यहाँ पर भी क्या लग जाएगा, एक डिजिट के पहले पॉइंट लग जाएगा, ठीक है। इतना आया समझ में? तो आंसर क्या आ रहा है यहाँ पे, आंसर हमारा आ रहा है फिफ्टीन पॉइंट फाइव सेंटीमीटर स्क्वायर, ठीक है। इतना आया समझ में? मतलब ये जो फिगर दे के रखा है उसका एरिया कितना आ रहा है, 15.5 सेंटीमीटर स्क्वायर, एंड perimeter कितना आ रहा है, 24 सेंटीमीटर स्क्वायर, ठीक है। इतना आया समझ में? जल्दी से बताइए इतना समझ में आया? यहाँ पर हमने क्या निकाला है, 2.5 मल्टीप्लाई बाय 7, तो सेवन फाइव आ रहा है थर्टी फाइव एंड यहाँ पे थ्री एंड सेवन टू ज़ा फोर्टीन एंड फोर्टीन प्लस थ्री कितना हो जाएगा, फोर्टीन प्लस थ्री यहाँ पे सेवनटीन हो जाएगा, सेवनटीन पॉइंट फाइव आएगा यहाँ पे। कितना आ रहा है, सेवनटीन पॉइंट फाइव आंसर आ रहा है, सेवनटीन पॉइंट फाइव सेंटीमीटर स्क्वायर आ जाएगा हमारा एरिया, ठीक है। इतना आया समझ में आया है तो आप इसे कर लीजिए नोट डाउन। कर लिया आपने नोट डाउन? अब नेक्स्ट फिगर देखते हैं। नेक्स्ट फिगर क्या देके रखा है, नेक्स्ट फिगर भी हमें Parallelogram दिख रहा है। हमें सबसे पहले क्या निकालना है, इस फिगर का perimeter निकालना है। Perimeter ऑफ Parallelogram, तो क्या हो जाएगा, जैसे कि हमें पता है हमें क्या करना होता है, सारे साइड्स को ऐड करना होता है। ये सेवन सेंटीमीटर है तो सेम अपोजिट साइड भी क्या हो जाएगी, सेवन सेंटीमीटर। ये फाइव सेंटीमीटर है तो इसकी अपोजिट साइड भी क्या हो जाएगी, फाइव सेंटीमीटर हो जाएगी, ठीक है। इतना आया समझ में? तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, seven centimetre plus seven centimetre plus five centimetre plus seven centimetre plus five centimetre कर देंगे, ठीक है। तो आंसर क्या आएगा, सेम जो पहले आया था आंसर वही आ जाएगा, ट्वेंटी फोर सेंटीमीटर यहाँ पे आंसर आ जाएगा, ठीक है। इतना आया समझ में? अब हमें क्या करना है, अब हमें निकाल लेना है area of a parallelogram, area निकाल लेना है अभी। तो फॉर्मूला क्या है, फॉर्मूला है बेस मल्टीप्लाई बाय हाइट, ठीक है।
जिसमें हमें दिख रहा है बेस कितना है सेवन सेंटीमीटर एंड हाइट कितनी दे के रखी है थ्री सेंटीमीटर। तो seven centimetre multiply by three centimetre करेंगे तो आंसर क्या आएगा, सेवन थ्री ज़ा ट्वेंटी वन, तो ट्वेंटी वन सेंटीमीटर स्क्वायर हमारा आंसर आ जाएगा। इसका मतलब क्या है, perimeter ट्वेंटी फोर सेंटीमीटर निकला है और एरिया निकल गया है ट्वेंटी वन सेंटीमीटर स्क्वायर। ठीक है, इतना आया समझ में आया है तो आप इसे भी कर लीजिए नोट डाउन। कर लिया आपने नोट डाउन। अब नेक्स्ट क्या देके रखा है, नेक्स्ट हमें थर्ड फिगर देके रखा है, हमें इसका भी perimeter निकाल लेना है एंड एरिया भी निकाल लेना है। ठीक है, तो सबसे पहले हम क्या निकाल लेते हैं, perimeter. Perimeter कैसे निकलेगा, सबसे पहले तो हमें करना क्या है, सारी साइड्स को ऐड कर देना है। सारी साइड्स को ऐड करने से पहले ये सेवन सेंटीमीटर है तो इसके अपोजिट साइड भी सेवन सेंटीमीटर होगी, ये फाइव सेंटीमीटर है तो अपोजिट साइड भी फाइव सेंटीमीटर हो जाएगी। ठीक है, इतना आया समझ में। अब हम क्या कर देंगे, सारी साइड्स को ऐड कर देंगे। Seven centimetre plus five centimetre plus seven centimetre plus five centimetre, तो आंसर क्या आएगा, ऐड करने पे सेम वही 24 सेंटीमीटर हमारा आंसर आ जाएगा। ठीक है, अब हमें क्या फाइंड आउट करना है, हमें एरिया भी फाइंड आउट करना है। तो area of parallelogram क्या हो जाएगा, area of parallelogram आएगा क्या, हमें पता है बेस मल्टीप्लाई बाय हाइट होता है, तो इस फिगर में हमें बेस दिख रहा है सेवन सेंटीमीटर एंड हाइट कितनी दे के रखी है थ्री पॉइंट फाइव सेंटीमीटर, तो यहाँ पर seven centimetre multiply by three point five centimetre कर देंगे। ठीक है, इतना आया समझ में। तो थ्री पॉइंट फाइव मल्टीप्लाई बाय सेवन करेंगे तो सेवन फाइव ज़ा कितना हो जाएगा, सेवन फाइव ज़ा हो जाएगा यहाँ पे थर्टी फाइव, थ्री कैरी यहाँ पर गई, सेवन थ्री ज़ा ट्वेंटी वन, ट्वेंटी वन प्लस थ्री कितना हो जाएगा ट्वेंटी फोर हो जाएगा। एक डिजिट के पहले डेसिमल है, यहाँ पर भी एक डिजिट के पहले हमने डेसिमल लगा दिया, तो आंसर क्या आ रहा है twenty four point five centimetre square. ठीक है, तो इसका मतलब क्या है, थर्ड फिगर का perimeter क्या निकल के आ रहा है 24 सेंटीमीटर एंड एरिया क्या निकल के आ रहा है 24.5 सेंटीमीटर। ठीक है, आया समझ में। अब नेक्स्ट क्या देके रखा है, नेक्स्ट फोर्थ फिगर देके रखा है, उसे भी सॉल्व कर देते हैं। सबसे पहले हमें क्या निकालना है, perimeter निकालना है। Perimeter निकालना है, यहाँ पे सेवन सेंटीमीटर है तो अपोजिट साइड भी क्या हो जाएगी सेवन सेंटीमीटर, यहाँ पे फाइव सेंटीमीटर है तो अपोजिट साइड क्या हो जाएगी फाइव सेंटीमीटर। ठीक है, तो perimeter क्या होगा, जब हम सारी साइड्स को ऐड कर देंगे, मतलब seven centimetre plus five centimetre plus seven centimetre plus five centimetre. तो आंसर क्या आएगा? आंसर सेम 24 सेंटीमीटर आ जाएगा, ठीक है। इतना आया समझ में। अब हमें क्या करना है, एरिया भी निकाल लेना है इसी फिगर का, तो area of parallelogram निकाल लेंगे। फॉर्मूला क्या रहता है, बेस मल्टीप्लाई बाय हाइट। तो बेस कितना दे के रखा है, सेवन सेंटीमीटर एंड हाइट कितनी दे, दे के रखी हुई है, फोर सेंटीमीटर। तो seven centimetre multiply by four centimetre करेंगे तो आंसर क्या आएगा, आंसर आ जाएगा 28 सेंटीमीटर स्क्वायर। क्या आंसर आ रहा है? आंसर हमारा आ रहा है 28 सेंटीमीटर स्क्वायर। इसका मतलब क्या है, perimeter इस फिगर का आ गया है 24 सेंटीमीटर एंड एरिया क्या आ गया है 28 सेंटीमीटर स्क्वायर, ठीक है। इतना आया समझ में आया है तो आप इसे भी कर लीजिए नोट डाउन। कर लिया आपने नोट डाउन। तो आपने एक चीज़ नोटिस करी होगी, हमने इन सभी फिगर्स के क्या निकाले हैं, एरिया भी निकाले हैं, perimeter भी निकाले हैं, ठीक है। जैसे कि आपको पता है ये जो साइड्स थी वो सभी में सेम थी, यहाँ पे सेवन सेंटीमीटर है, यहाँ पे फाइव है, यहाँ पे सेवन है, यहाँ पे फाइव है, यहाँ पर भी सेवन है, यहाँ पर फाइव है, यहाँ पर सेवन है एंड यहाँ पे फाइव है, ठीक है। तो हमने क्या देखा, जो perimeter है वो सभी फिगर का क्या आया है, सेम आया है, लेकिन एरिया जो है वो क्या आया है, डिफरेंट आया है। ऐसा क्यों? क्योंकि यहाँ पे हाइट जो है वो सभी फिगर में अलग-अलग दे के रखी हुई थी। यहाँ पे 2.5 थी, यहाँ पे 3 थी, यहाँ पे 3.5 थी, यहाँ पे 4 थी। इस वजह से सभी का एरिया भी क्या आया है, अलग आया है, लेकिन perimeter क्या आया है, perimeter सेम आया है, ठीक है। इतना आया समझ में। अब नेक्स्ट क्या हमें दे के रखा है, नेक्स्ट हमें दे के रखा हुआ है ट्राई दीज। ट्राई दीज का क्वेश्चन फर्स्ट क्या बोल रहा है, find the area of the following parallelograms. हमें क्या करना है, ये पैरेललोग्राम्स हमें दे के रखे हैं, हमें इनका एरिया फाइंड करना है, ठीक है। तो सबसे फर्स्ट क्वेश्चन क्या है, area of parallelogram. फॉर्मूला क्या रहता है, बेस मल्टीप्लाई बाय हाइट, ठीक है। तो अगर हम देखें फर्स्ट फिगर को, बेस कितना है, बेस यहाँ पे 8 सेंटीमीटर दे के रखी है एंड यहाँ पर भी क्या हो जाएगी, सेम 8 सेंटीमीटर, ठीक है। हमें पता है परपेंडिकुलर यहाँ पे बन रहा है, यहाँ पे परपेंडिकुलर बन रहा है, तो ये क्या हो जाएगी, ये हो जाएगी बेस, ठीक है। तो बेस कितनी आ रही है, eight point, sorry, eight centimetre and height हमें क्या दिख रही है, 3.5 सेंटीमीटर। तो हम क्या करेंगे, 8 सेंटीमीटर मल्टीप्लाई बाय 3.5 सेंटीमीटर कर देंगे, ठीक है।
मल्टीप्लाई बाय 3.5 सेंटीमीटर कर देंगे तो आंसर क्या आएगा, 3.5 मल्टीप्लाई बाय 8 करेंगे, 8 फाइव ज़ा कितना होता है 44, कैरी यहाँ पे 8 थ्री ज़ा 24, 24 प्लस 4 28 हो जाएगा एंड यहाँ पे पॉइंट लग जाएगा। इसका मतलब 28 सेंटीमीटर स्क्वायर यहाँ पे आ जाएगा। ठीक है, इतना आया समझ में। अब नेक्स्ट क्या है, नेक्स्ट फिगर हमें दिख रहा है, ये भी क्या दे के रखा है, Parallelogram दे के रखा है, इसका भी क्या फाइंड करना है, एरिया फाइंड करना है। ठीक है, तो यहाँ पर भी सेम आपको दिख रहा होगा, ये 8 सेंटीमीटर है, उसकी अपोजिट साइड क्या हो जाएगी, अपोजिट साइड भी 8 सेंटीमीटर हो जाएगी। ठीक है, और हमें पता है ये क्या है, ये हाइट है जो कि कितनी दे के रखी हुई है, 2.5 सेंटीमीटर दे के रखी है एंड ये परपेंडिकुलर बन रही है इस साइड के। ठीक है, तो ये क्या हो जाएगी, बेस हो जाएगी। ठीक है, आया समझ में। तो इसका मतलब क्या है, area of parallelogram कितना होगा, यहाँ पे बेस मल्टीप्लाई बाय हाइट कर देंगे। ठीक है, बेस की वैल्यू क्या है, बेस की वैल्यू है 8 एंड हाइट कितनी दे के रखी है 2.5, 8 सेंटीमीटर मल्टीप्लाई बाय 2.5 सेंटीमीटर। ठीक है, तो 2.5 मल्टीप्लाई बाय 8 करेंगे, 8 फाइव ज़ा फोर्टी होता है, 4 कह रही है यहाँ पे, 8 टू ज़ा 16, 16 प्लस 4 कर देंगे 20 आएगा एंड यहाँ पे पॉइंट, तो यहाँ पर क्या आ रहा है 20 सेंटीमीटर स्क्वायर आंसर आ रहा है। मतलब area of parallelogram कितना आ रहा है, 20 सेंटीमीटर स्क्वायर आ रहा है। ठीक है, इतना आया समझ में। अब नेक्स्ट क्या दे के रखा है question third, in a parallelogram A B C D, parallelogram A B C D है, उसमें ए बी कितना दे के रखा है 7.2 centimetre and the perpendicular from C on A B is 4.5 centimetre. ठीक है, इतना आया समझ में। क्या बोला जा रहा है कि सबसे पहले हमें ड्रॉ कर लेना है क्या, A B C D parallelogram. ये हमने क्या किया, एक Parallelogram ड्रॉ कर दिया और नाम दे देते हैं यहाँ पे ए बी सी डी। ठीक है, इसमें बोला जा रहा है ए बी कितना है, ए बी है 7.2 सेंटीमीटर। ठीक है, साथ में बोल रहे हैं and the perpendicular from C, मतलब सी से क्या हो रहा है, परपेंडिकुलर हम ड्रॉ कर रहे हैं ऑन ए बी। ठीक है, सी से स्टार्ट कर रहे हैं एंड ए बी पे हम क्या कर रहे हैं, परपेंडिकुलर ड्रॉ कर रहे हैं। ठीक है, तो कितना आएगा, on A B is 4.5 centimetre. सबसे पहले तो हम सबसे पहले हम क्या करते हैं, सबसे पहले इसे ऐसे लिख देते हैं ए बी सी डी, ठीक है। अब हमें क्या ड्रॉ करना है, परपेंडिकुलर ड्रॉ करना है। परपेंडिकुलर कैसे ड्रॉ करना है, and the perpendicular from C, C से ड्रॉ करना है, वो भी ए बी पर, ठीक है। ऊपर सी लिखा हुआ था तो परपेंडिकुलर ड्रॉ नहीं होता, इसलिए हमने पॉइंट्स को चेंज किया है, ठीक है। तो हम क्या कर रहे हैं, अब परपेंडिकुलर ड्रॉ कर रहे हैं, तो ये क्या हो जाएगा, परपेंडिकुलर ड्रॉ हो जाएगा, ठीक है। ये हमने क्या किया, परपेंडिकुलर ड्रॉ कर दिया। तो ये जो परपेंडिकुलर ड्रॉ हुआ है वो कितना दे के रखा है, 4.5 सेंटीमीटर। कितना दे के रखा है, 4.5 सेंटीमीटर, ठीक है। इतना आया समझ में। अब हमें क्या करना है, अब हमें इसका निकाल लेना है एरिया। क्या निकालना है, एरिया निकालना है, ठीक है। तो सबसे पहले अगर हम बात करें, अगर डीसी 7.2 सेंटीमीटर है तो ए बी भी क्या हो जाएगा, ए बी भी 7.2 सेंटीमीटर हो जाएगा, क्योंकि अपोजिट साइड्स क्या रहते हैं, Parallelogram के इक्वल रहते हैं, ठीक है। और हमें पता है परपेंडिकुलर यहाँ पे ड्रॉ हो रहा है, तो ये जो ए बी है वो क्या हो जाएगी, बेस हो जाएगी, ठीक है। आया समझ में। तो यहाँ पर हम क्या फाइंड आउट कर लेंगे, यहाँ पर हम फाइंड कर लेंगे area of parallelogram, ठीक है। तो क्या बनेगा, बेस मल्टीप्लाई बाय हाइट, ठीक है। इतना समझ में आया। तो बेस कितना देके रखा है, बेस हमें दे के रखा है 7.2 सेंटीमीटर एंड हाइट कितनी दे के रखी है, 4.5 सेंटीमीटर, ठीक है। इतना आया समझ में। अब हमें क्या कर देना है, 7.2 को 4.5 से मल्टीप्लाई कर देना है। फाइव टू ज़ा कितना होगा, टेन, वन कैरी यहाँ पे, सेवन फाइव ज़ा thirty five, thirty five plus one thirty six हो जाएगा। यहाँ पे क्रॉस का साइन, फोर टू ज़ा एट एंड फोर सेवन ज़ा ट्वेंटी एट, ठीक है। सम कर देंगे यहाँ पे जीरो, सिक्स प्लस एट कितना हो जाएगा फोर्टीन, वन कैरी यहाँ पे, one plus three four, four plus eight twelve, one carry यहाँ पे, वन प्लस टू थ्री हो जाएगा, ठीक है। अब हमें क्या दिख रहा है, अब हमें दिख रहा है यहाँ पर भी एक डिजिट से पहले डेसिमल है, यहाँ पर भी एक डिजिट से पहले डेसिमल है, तो हम आंसर में क्या करेंगे, दो डिजिट से पहले डेसिमल लगा देंगे, ठीक है। तो यहाँ पे आंसर क्या आ रहा है, यहाँ पर आंसर आ रहा है thirty two point forty centimetre square. क्या आंसर आ रहा है, 32.40 सेंटीमीटर स्क्वायर, ठीक है। इतना आया समझ में। तो ये हमने क्या निकाल लिया है, area of a parallelogram निकाल लिया है, ठीक है। आया समझ में? आया है तो आप इसे कर लीजिए नोट डाउन।
कर लिया आपने नोट डाउन? तो यहाँ पे होती है हमारी वीडियो कंप्लीट। वीडियो अगर आपको अच्छी लगी है तो क्या करना है, इस वीडियो को लाइक करना है, कमेंट करना है एंड ज़्यादा से ज़्यादा कर देना है शेयर, ठीक है। एंड जाना है यूट्यूब चैनल पर एंड कर देना है Magnet Brains को सब्सक्राइब। ये रही हमारी एप्लीकेशन, ये रही हमारी वेबसाइट एंड ये रहे हमारे टॉप कोर्सेज जो आपको प्रोवाइड कराते हैं free of cost quality education. E books and E notes की जो लिंक है आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। एंड ये रहे हमारे अदर सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म जैसे कि YouTube, Facebook, Instagram, Telegram, WhatsApp, Twitter, आप इन पे भी जाके विजिट कर सकते हैं एंड कर सकते हैं Magnet Brains को फॉलो। अब इससे नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको क्या पढ़ाने वाली हूँ ये जानने के लिए करना क्या होगा, यूट्यूब चैनल पर जाके कर देना होगा Magnet Brains को subscribe. Thank you so much.